हेलो दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को लाल बटन दबाकर जरूर सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि नोटिफिकेशन के माध्यम से कोई वीडियो आपको जल्द मिले। तो ये है बीपीएससी उन्नीस सौ बानवे से 2019 का भारत का भूगोल पार्ट वन, ठीक है। जितना भी भारत से भूगोल से जितना भी क्वेश्चन आएंगे आप एक जगह उसका कलेक्शन देखेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। और उधर ख़त्म हो गया जो प्राचीन इतिहास है आपका, और मध्यकालीन इतिहास बिहार भी खत्म हो गया, दरोगा का साइंस भी खत्म हो गया। तो चलिए देखते हैं। इस तरह आपको वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखते हैं कि चेरापूंजी कहाँ अवस्थित है, ठीक है। तो मेघालय राज्य में है और इसी के बगल में जो है आपका मौसिनराम भी है। ये सबसे विश्व में सबसे ज़्यादा बारिश वाला स्थान चेरापूंजी ही पहले था, लेकिन अब उसके बगल में थोड़ा सा ट्रैक चेंज हो गया तो वो चला गया मौसिनराम को। तो चलिए, वहाँ बहुत अच्छा ही जगह है मेघालय, ठीक है, पर्वतीय क्षेत्र है। विदर्भ एक प्रादेशिक नाम है भारत में और किस नाम से जाना जाता है? तो महाराष्ट्र के एक अंग के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट है कि भारत के अतिरिक्त प्रायद्वीपीय पर्वत निर्मित हुए हैं किस युग में या बोलिए महाकल्प में, ठीक है। तो पेलियोजोइक महाकल्प में। और पटना का स्थानीय समय क्या है? तो भारतीय मानक समय से आगे है, ठीक है। और भारत में कौन सी फसल सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाती है? तो ये बोई जाती है आपका चावल जो है सर्वाधिक क्षेत्र में बोई जाती है। और भारत का सर्वाधिक पटसन उत्पादन राज्य कौन सा है? तो पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। नेक्स्ट है कि भद्रावती इस्पात केंद्र कहाँ स्थित है? तो भद्रावती नदी पर। और नेक्स्ट है कि कपास उद्योग जिन कच्चे मालों पर आश्रित है वो कौन सा है? तो भारसम मूलक। नेक्स्ट है कि किसने भारतवर्ष सबसे अधिक विद्युत प्राप्त करता है? तो भारतवर्ष में तापीय विद्युत सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, ठीक है। और भारत की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? तो गाडविन ऑस्टिन। और गारो जनजाति कहाँ के हैं? तो गारो और खासी जो है मेघालय की जनजातियाँ है। नेक्स्ट है दिल्ली है तो एक केंद्र शासित प्रदेश है। और शिवालिक श्रेणी का निर्माण हुआ था तो ये केनोजोइक युग में, ठीक है, याद रखिएगा, ऐसा क्वेश्चन बार बार आता है बीपीएससी में। और भाखड़ा नांगल, ठीक है, भाखड़ा नांगल एक संयुक्त परियोजना है किसकी? तो हरियाणा, पंजाब और राजस्थान तीनों को मिलाकर, ठीक है। और कावेरी जल विवाद है तो कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच। और रेंगुर, ठीक है, रिंकू यहाँ पर लिखा गया है, रेंगुर, रेंगुर सुने होंगे तो रेंगुर नाम है किसका? तो काली मिट्टी का। और भारत में सबसे अधिक गेहूं उत्पादन करने वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश। और भारत से निर्यात होने वाला सबसे महत्वपूर्ण वस्तु कौन सा है? तो कपड़ा है। और भारत में सिलिकॉन घाटी का नाम किससे दिया गया है? तो बेंगलुरु को। और पश्चिम की ओर प्रवाहित होने वाली नदियाँ कौन सी है? तो नर्मदा और ताप्ती नदियाँ है। नेक्स्ट है कि पूर्वी घाटी और पश्चिमी घाट के मिलन को स्थल को क्या कहते हैं? तो नीलगिरी, नीलगिरी की पहाड़ियाँ कहलाती है। और रामेश्वरम किस राज्य का हिस्सा है? तो ये तमिलनाडु का हिस्सा है। बोडो कहाँ की जनजाति, कहाँ के निवासी है? तो ये गारो पहाड़ी के ही मेघालय में। तो यहाँ देख लीजिए कितना वहाँ से क्वेश्चन आता है मेघालय से, एक दो क्वेश्चन वहाँ से आपका जनजाति से ये उठा लिया है।
ठीक है, और रिपीट ये किया है, ठीक है, सभी वहीं से दो तीन चार क्वेश्चन इस तीस क्वेश्चन में ही आ गया। और भारत अपने आवश्यकता से अधिक उत्पादन कौन चीज़ करता है? तो चाय करता है। भारत का सबसे बड़ा रबड़ उत्पादक राज्य कौन सा है? तो ये है आपका केरल। आम्र वर्षा कौन से है? तो ये बिहार एवं बंगाल में मार्च अप्रैल महीने में होने वाली वर्षा को आम्र वर्षा कहते हैं। कृषि में युग्म में पैदावार का से किसके उगाने से है? तो एक ही साथ दो फसल उगाने को युग्म पैदावार कहा जाता है। कोयला उत्पादन में राज्यवार घटना घटता क्रम कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है झारखंड, उसके बाद मध्य प्रदेश, उसके बाद पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट है कि भारत में पहला पनबिजली शक्ति केंद्र कहाँ आरंभ हुआ था? तो ये आपका शिव समुद्र में हुआ था। तो ये रहा बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न। और वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह आपको आगे आते रहेगा, केवल देखते रहिए। मिलते अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।